Hello friends, welcome to सरकारी रिजल्ट अड्डा। दोस्तों, Maharashtra metro rail corporation limited द्वारा कई पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। इस वीडियो में इसके बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, तो चलिए शुरू करते हैं। इसके साथ ही बता दें, अनअकैडमी द्वारा U P S C civil service exam दो हज़ार इक्कीस, बाईस और तेईस की तैयारी करने वालों के लिए नए बैच स्टार्ट किए गए हैं। इसमें वन ईयर बैच स्टार्ट किया जा रहा है, जिसमें आपका सारा सिलेबस कवर कराया जाएगा प्रीलिम्स और मेंस का। लाइव क्लासेस होंगी टॉप एजुकेटर्स द्वारा और प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज कराई जाएगी। इसके अलावा जो लोग दो साल का बैच ज्वाइन करना चाहते हैं उन लोगों के लिए दो साल का बैच स्टार्ट किया जा रहा है, जिसमें आपका सारा सिलेबस कवर कराया जाएगा मेंस और प्रीलिम्स का। सारी क्लासेस आपकी लाइव होंगी अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स द्वारा और इनके साथ ही आपकी एन सी ई आर टी और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज कराई जाएगी। यू पी एस सी द्वारा सिविल सर्विस एग्जाम दो हज़ार बाईस की एग्जाम डेट जारी कर दी गई है। तो अनअकैडमी द्वारा दो हज़ार बाईस की तैयारी के लिए नया बैच स्टार्ट किया जा रहा है, जिसमें पहले सात महीने आपके प्रीलिम्स की तैयारी कराई जाएगी और मेंस की तैयारी कराई जाएगी, आपका सारा कोर्स कवर कराया जाएगा। उसके बाद दो महीने आपके प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज कराई जाएगी और डेली रिविजन कराया जाएगा। उसके बाद आपका पाँच जून दो हज़ार बाईस को एग्ज़ाम होगा और उसके बाद तीन मंथ तक आपकी मेंस की तैयारी करवाई जाएगी। तो जो लोग यू पी एस सी की तैयारी करना चाहते हैं वो लोग ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपका सारा सिलेबस कवर कराया जाएगा। तो जो लोग सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कमेंट में पिन कर दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करें। उसके बाद आपके सामने प्लान खुलकर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं प्लस या आइकॉनिक। यहाँ पर आप आइकॉनिक सेलेक्ट करें और S R Adda coupon code use करें तो आपको इस करंट प्राइस पे लगभग पंद्रह हज़ार तक का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आप आइकॉनिक सेलेक्ट करते हैं तो आइकॉनिक प्लान में पर्सनल कोचिंग दी जाएगी। इसके अलावा डाउट सॉल्विंग सेशंस होंगे और आपकी टेस्ट सीरीज को पर्सनलाइज एनालिसिस किया जाएगा, डेली आंसर राइटिंग कराई जाएगी। इसके अलावा लाइव क्लासेस होंगी, वीकली टेस्ट होंगे, सारा स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा, अनलिमिटेड एक्सेस होगा। तो आप लोग इसका आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया और कमेंट में पिन किया गया है। और इससे रिलेटेड कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसका एप्लीकेशन फॉर्म आप तेईस सितंबर से भर सकते हैं और लास्ट डेट जो है चौदह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस है। आपको इससे पहले एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। अगर पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें एडिशनल चीफ प्रोजेक्ट मैनेजर की पोस्ट है सिग्नल की, जो कि पुणे मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए है। टोटल एक वैकेंसी है और पे स्केल आपका एक लाख से दो लाख साठ हजार के बीच में होगा। इसके लिए आपको बी या फिर बीटेक पास होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में। इसके अलावा कैंडिडेट के पास वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, एग्जीक्यूटिव वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए मेट्रो रेल या फिर रेलवे या फिर रेलवे पी एस यू में या फिर किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या पी एस यू में या फिर किसी मेट्रो रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री में। और मैक्सिमम एज जो है इसमें तिरपन साल है। अगली पोस्ट जो है senior deputy general manager electrical तथा मैकेनिकल की है। टोटल एक वैकेंसी है। इसमें अस्सी हज़ार से दो लाख बीस हज़ार के बीच में आपका पे स्केल होगा। इसके लिए आपको फुल टाइम बी ई या बीटेक पास होना चाहिए इलेक्ट्रिकल में या फिर मैकेनिकल में। और इसमें आपके पास एग्जीक्यूटिव एक्सपीरियंस होना चाहिए मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल या फिर एम ई पी डिपार्टमेंट किसी भी मेट्रो रेल में या फिर रेलवे या फिर रेलवे पी एस यू या फिर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या फिर पी एस यू में या फिर मेट्रो रिलेटेड किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज में। और मैक्सिमम एज जो है आपकी अड़तालीस साल है। अगली पोस्ट जो है डेप्यूटी जनरल मैनेजर सेफ्टी तथा ट्रेनिंग की है, जिसमें एक वैकेंसी है और पे स्केल सत्तर हज़ार से दो लाख के बीच में है। फुल टाइम बी या बीटेक पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जो कि सिविल इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के कैंडिडेट हैं। और इसमें आपके पास एग्जीक्यूटिव एक्सपीरियंस होना चाहिए ऑपरेशन के फील्ड में, सेफ्टी या फिर ट्रेनिंग की फील्ड में। किसी भी मेट्रो रेल में आपने काम किया हो या फिर रेलवे या फिर रेलवे पी एस यू में या फिर किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन पी एस यू या फिर मेट्रो रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट जो है असिस्टेंट मैनेजर सिस्टम एनालिस्ट की है, बी I am तथा सैप की। इसमें एक वैकेंसी है और इसके लिए पचास हज़ार से एक लाख साठ हज़ार रुपये बेसिक पे है। इसके लिए आपको बी या बीटेक पास होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन या फिर कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। मैक्सिमम एज पैंतीस साल है। इसके लिए मिनिमम चार साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास। अगली पोस्ट जो है सीनियर स्टेशन कंट्रोलर या फिर ट्रैफिक कंट्रोलर या फिर डिपोट कंट्रोल या फिर ट्रेन ऑपरेटर की है। इसमें टोटल तेईस वैकेंसी है और इसके लिए चालीस हज़ार से एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये बेसिक पे दिया जाएगा। इसके लिए आपको ग्रेजुएट पास होना चाहिए किसी भी ब्रांच में, उसके साथ साथ या फिर अगर आपने फुल टाइम तीन साल का डिप्लोमा किया है इन किसी भी ट्रेड से तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए मिनिमम तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब बात करते हैं अगली पोस्ट की, जो कि सीनियर स्टेशन इंजीनियर की है ट्रैक की। इसमें एक वैकेंसी है और छियालीस हज़ार बेसिक पे है, छियालीस हज़ार से एक लाख पैंतालीस हज़ार के बीच में। इसके लिए आपको बी या बीटेक पास होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में। इसके लिए आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेटेड फील्ड में और मैक्सिमम एज आपकी चालीस साल है। अगली पोस्ट जो है सीनियर सेक्शन इंजीनियर की, इसमें एक वैकेंसी है और इसका बेसिक पे आपका छियालीस हज़ार से एक लाख पैंतालीस हज़ार के बीच में होगा। इसके लिए आपको बी बीटेक पास होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, मिनिमम दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए, मैक्सिमम एज जो है चालीस साल है। अगली पोस्ट जो है सीनियर सेक्शन इंजीनियर की है, इसमें एक वैकेंसी है और बेसिक पे छियालीस हज़ार से एक लाख पैंतालीस हज़ार के बीच में होगा। B B Tech pass candidate apply कर सकते हैं जिन्होंने इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बी या बीटेक किया है और मिनिमम दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है सेक्शन इंजीनियर I T की है, इसमें एक वैकेंसी है और पे स्केल आपका चालीस हज़ार से एक लाख पच्चीस हज़ार के बीच में होना चाहिए। फुल टाइम बी या बीटेक पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन या फिर कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इन सब में बीटेक कैंडिडेट या फिर बीई कैंडिडेट, इसके अलावा एमसीए कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है junior engineer signal and telecom की है, इसमें टोटल तीन वैकेंसी है, जिसका बेसिक पे जो है तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में होगा। इसके लिए आपको full time three year diploma pass होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन। इसके लिए आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है जूनियर इंजीनियर ट्रैक्शन की है, इसमें ग्यारह वैकेंसी है। बेसिक पे तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में होगा। Full time three year Diploma pass candidate apply कर सकते हैं, वो भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा पास कैंडिडेट, और दो साल का मिनिमम वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है जूनियर इंजीनियर की है, इसमें एक वैकेंसी है। इसके लिए बेसिक पे आपका तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में होगा और इसके लिए आपको तीन साल का डिप्लोमा पास होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में और दो साल का मिनिमम वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है जूनियर इंजीनियर सिविल ट्रैक की है, जिसमें तीन वैकेंसी हैं और बेसिक पे तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में होगा, जिसमें full time three year diploma pass candidate apply कर सकते हैं जिन लोगों ने सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया है और दो साल का मिनिमम वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है सीनियर टेक्नीशियन की है, जिसमें बारह वैकेंसी है और इसका बेसिक पे तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में है। इसके लिए आपको I T I पास होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन या फिर वायरमैन या फिर इलेक्ट्रिक फिटर या फिर मैकेनिक या फिर मशीन टूल या फिर मेंटेनेंस ट्रेड में। इसके लिए कैंडिडेट के पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है सीनियर टेक्नीशियन की है, इसमें टोटल पाँच वैकेंसी हैं। बेसिक पे तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में होगा। इसके लिए आपको I T I पास होना चाहिए मैकेनिक मशीन टूल में या फिर मेंटेनेंस में या फिर इलेक्ट्रीशियन में या फिर वायरमैन, इलेक्ट्रिक फिटर या फिर मैकेनिक फिटर या फिर प्लम्बर में। मिनिमम तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट जो है सीनियर टेक्नीशियन की है, टोटल पाँच वैकेंसी है। तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में आपका बेसिक पे स्केल होगा। I T I पास होना चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, उसके साथ साथ तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस हो। अगली पोस्ट जो है सीनियर टेक्नीशियन सिग्नल तथा टेलीकॉम की है, इसमें टोटल नौ वैकेंसी है और तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच बेसिक पे होगा आपका। I T I pass candidate apply कर सकते हैं जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में I T I पास किया है और तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस है, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट जो है सीनियर टेक्नीशियन की है, इसमें टोटल बारह वैकेंसी है और तैंतीस हज़ार से एक लाख के बीच में वैकेंसी है। इसमें I T I pass candidate apply कर सकते हैं। फिटर ट्रेड से I T I पास होना चाहिए और मिनिमम तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट जो है अकाउंट असिस्टेंट की है, फाइनेंस डिपार्टमेंट में टोटल चार वैकेंसी है। बेसिक पे पच्चीस हज़ार से अस्सी हज़ार के बीच में है। Full time B Com candidate apply कर सकते हैं, जिसके लिए मिनिमम एक साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस का, तो इसमें पर्सनल इंटरव्यू होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन किया जाएगा। इसमें आपकी नॉलेज, स्किल, एक्सपीरियंस तथा एक्सपर्टीज और एप्टीट्यूड तथा फिजिकल फिटनेस टेस्ट जो है जज किया जाएगा। तो जो लोग फॉर्म फिल करना चाहते हैं, मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कमेंट में पिन कर दिया, आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है फोर्टीन अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी one है, आप इससे पहले एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दें। और कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।